नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप कक्षा 10 के अंदर topper बनना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि कक्षा 10 के अंदर आपके भी मार्क्स ज़्यादा है, आप भी ज़्यादा नंबर से पास हो, तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरा डिटेल में बताने वाला हूँ कि किस विषय पर आपको कितना समय देना है, कितने घंटे पढ़ाई करना है, क्या-क्या करना है। तो दोस्तों चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं कि कक्षा 10 के अंदर अगर आपको topper बनना है तो क्या-क्या करना होगा। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि कक्षा 10 के अंदर आपको पता है कि कक्षा 10 के अंदर टोटल 6 विषय होते हैं। सबसे पहला विषय दोस्तों होता है आपका हिंदी, उसके बाद होता है दोस्तों गणित, उसके बाद होता है अंग्रेजी, फिर विज्ञान होता है, सामाजिक विज्ञान होता है और संस्कृत होता है। दोस्तों यही छः विषय होते हैं, देख लीजिए ध्यान से, यही छः विषय होते हैं जिन्हें आपको पढ़ना है एक साल के अंदर। तो दोस्तों हिंदी, गणित, अंग्रेजी, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान और संस्कृत, इन्हीं छः विषयों को आपको पढ़ना है। चलिए यह तो समझ में आ गया कि कक्षा 10 के अंदर छः विषय होते हैं। अब समझते हैं दोस्तों कि आपको कैसे क्या करना है। दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो छः विषय है, आपको क्या करना है कि इन छः विषयों को दो कैटेगरी में डिवाइड कर लेना है। सबसे पहले कैटेगरी में आपको रखना है हिंदी, दूसरे में रखना है दोस्तों, पहले कैटेगरी में आपको रखना है हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत और दूसरे कैटेगरी में रखना है दोस्तों आपको गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। तो दोस्तों मैं इसको दो कैटेगरी में इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि देखिए यहाँ पे जो हिंदी होता है दोस्तों, तो हिंदी के अंदर आपको जो है गद्यांश याद करना पड़ता है, पद्यांश याद करना पड़ता है, लेखक एवं कवि के जीवन के बारे में याद करना पड़ता है, उनकी रचनाओं के बारे में पढ़ना पड़ता है। तो हिंदी जो है दोस्तों याद करने वाला विषय है, तो इसलिए मैंने इसको एक कैटेगरी के अंदर रखा हुआ है। उसके बाद दोस्तों बात करते हैं अंग्रेजी की। तो दोस्तों अंग्रेजी भी एक ऐसा विषय है जिसको हमें याद करना होता है। अंग्रेजी के अंदर क्वेश्चन आंसर आता है, ठीक है, पैसेज आता है, पोयम आता है, निबंध लिखना होता है। तो इसके अंदर भी जो है हमें याद करने का सब्जेक्ट होता है, तो इसको भी हम दूसरे पहले कैटेगरी में रखेंगे, यानी याद करने के कैटेगरी में रखेंगे। उसके बाद से दोस्तों हमारा तीसरा जो है संस्कृत। अब दोस्तों संस्कृत की बात करें तो संस्कृत भी दोस्तों याद करने का विषय होता है, क्योंकि इसके अंदर भी संस्कृत के अर्थ को याद करना पड़ता है। इसके अंदर जो है हमें कवि एवं लेखक की जो परिचय है वो भी आता है लिखने के लिए। तो हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत, इसको आप क्या कीजिए कि हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत को एक कैटेगरी में रख लीजिए और दूसरे पार्ट में रख लीजिए दोस्तों गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान। क्योंकि दोस्तों जो गणित सब्जेक्ट होता है दोस्तों, इसके अंदर आपको सूत्र याद करना पड़ता है, मैथमेटिक्स को हल करना पड़ता है। उसके बाद विज्ञान, दोस्तों विज्ञान भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर आपको थ्योरी याद करना पड़ता है, सूत्र का निगमन करना पड़ता है। सामाजिक विज्ञान के अंदर दोस्तों मानचित्र से संबंधित आपको जो क्वेश्चन आंसर होते हैं उसको हल करना पड़ता है। भौतिक विज्ञान के अंदर आता है। तो ये जो तीन सब्जेक्ट आपको मैं बताया दोस्तों, गणित, विज्ञान और सामाजिक विज्ञान, इन तीनों विषयों को जो है ये थोड़ा हल करने वाले विषय होते हैं, तो इनको आप अलग रखिए और जो याद करने वाले विषय हैं उनको अलग रखिए। तो तीन विषय याद करने वाले हैं और तीन विषय हल करने वाले हैं, ठीक है। चलिए ये तो समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, आपको क्या करना है। देखिए उसके बाद से आपको क्या करना है, अब ये समझना है कि किस विषय पे कितना घंटा समय देना है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे मैं नोट किया हूँ। देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, आपका जो सब्जेक्ट होता है हिंदी, तो हिंदी के अंदर क्या करना है, हिंदी के अंदर दोस्तों आपको एक घंटा समय देना है। उसके बाद अंग्रेजी, अंग्रेजी के अंदर भी आपको दोस्तों एक घंटे का समय देना है। संस्कृत, संस्कृत के अंदर भी आपको एक घंटे का समय देना है। लास्ट में बताऊंगा क्यों आपको इतना समय देना है। उसके बाद से दोस्तों जो दूसरा कैटेगरी हमारा था उसके अंदर दोस्तों गणित के अंदर आपको दो घंटे का समय देना है। विज्ञान, विज्ञान के अंदर दोस्तों आपको दो घंटे का समय देना है। और लास्ट में आता है दोस्तों सामाजिक विज्ञान, तो सामाजिक विज्ञान के अंदर आपको एक घंटे का समय देना है। यानी टोटल अगर जोड़ा जाए तो एक दो तीन दो पाँच दो सात और एक आठ, यानी कि आपको अपने हाई स्कूल की जो तैयारी करनी है, कक्षा दसवीं की जो परीक्षा की तैयारी करनी है, उसमें टोटल आपको डेली की आठ घंटे का समय देना है। ध्यान से समझिएगा दोस्तों, आपको आठ घंटे का समय देना है अपने पढ़ाई के ऊपर। तो हिंदी के लिए एक घंटा, अंग्रेजी के लिए एक घंटा, संस्कृत के लिए एक घंटा, गणित के लिए दो घंटा, विज्ञान के लिए दो घंटा और सामाजिक विज्ञान के लिए एक घंटा आपको निकालना है। तो दोस्तों यहाँ पे टोटल आपको रोज़ के आठ घंटे निकालने हैं अपने पढ़ाई के लिए। दोस्तों अब यहाँ पे समस्या ये आती है कि ज़्यादातर स्टूडेंट जो है दो से तीन घंटे तक केवल फोकस नहीं कर पाते हैं, तो आठ घंटे कैसे फोकस करेंगे। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे आप समझ लीजिए कि अगर आपको कक्षा दस के अंदर ज़्यादा नंबर लाने हैं, अगर आपको भी टॉपर बनने हैं, तो दोस्तों आपको मेहनत करना पड़ेगा, आपको डिसिप्लिन में रहना पड़ेगा, आपको अपनी आदतों को सुधारना पड़ेगा। जब तक आप अपनी आदतों को नहीं सुधारेंगे, डिसिप्लिन में नहीं रहेंगे, तब तक आपसे कोई भी आदत डेवलप नहीं होगा और ना ही आप इतना समय एक फोकस के साथ दे पाएंगे किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर। तो आपको दोस्तों आठ घंटे अगर समय देना है तो सबसे पहले अपनी आदतों को बदलना होगा, तब जाके आप किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर अच्छे से फोकस कर पाएंगे और परीक्षा के अंदर ज़्यादा नंबर उठा पाएंगे। तो यहाँ पे पहले आप मेहनत करने के लिए तैयार हो जाइए, उसके बाद आपके नंबर आने वाले हैं। ठीक है, अब चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पे तो समझ में आएगा ना आपको कि किस विषय के ऊपर कितना समय देना है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि देखिए इसके अलावा भी आपको एक काम और करना है, वो ये कि आपको दोस्तों रोज़ एक पेज हिंदी नकल और एक पेज अंग्रेजी नकल लिखना है। डे वन से आपको अभी से शुरुआत कर देना चाहिए। ठीक है, अगर आपको 2023 की परीक्षा देनी है तो 2022 के अंदर से ही आप एडमिशन ले चुके हैं, उसके बाद से आपको रोज़ एक पेज हिंदी नकल और एक पेज अंग्रेजी नकल आपको लिखना है, ताकि आपकी लिखावट, ये किस लिए बता रहा हूँ, ताकि आपकी जो लिखावट है वो सुधार सके। और जब आपकी लिखावट सुधर जाएगी तो दोस्तों परीक्षा के अंदर जो होता है एग्जामिनर जो कॉपी चेक करने वाले होते हैं दोस्तों, अगर आपकी लिखावट अच्छी रहेगी तो आपको ज़्यादा नंबर मिलेगा, अगर आपकी लिखावट अच्छी नहीं है तो आपको नंबर नहीं मिलेगा। अगर आप कितना भी पढ़े लिखे हैं, आप कितना भी जानते हैं, लेकिन अगर आप लिखावट आपकी अच्छी नहीं है, आप अच्छे से नहीं लिखे हैं तो आपको ज़्यादा नंबर नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप थोड़ा सा कम भी जानते हैं, अगर आपकी लिखावट अच्छी है तो एग्जामिनर आपके नंबर नहीं काटते हैं, वो आपको नंबर पूरा देते हैं। तो दोस्तों आपको ये काम रोज़ करना है, आपको रोज़ एक पेज हिंदी नकल और एक पेज अंग्रेजी नकल लिखना ही लिखना है, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों टाइम टेबल की कि आपको कब क्या करना है। तो दोस्तों देखिए, वैसे तो पढ़ाई का कोई टाइम टेबल लोग जल्दी बनाते नहीं हैं, लेकिन अगर आप बनाना चाहते हैं तो देखिए बना सकते हैं। देखिए मान लीजिए अगर आप सुबह के चार बजे उठते हैं, अगर आप सुबह के चार बजे उठते हैं दोस्तों, सुबह के चार बजे उठना बहुत सारे लोगों के लिए मुमकिन नहीं है, लेकिन अगर आप डिसिप्लिन में रहेंगे, अगर आप थोड़ा सा अपने शरीर को कष्ट देंगे तो आप सुबह चार बजे उठ सकते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। अगर आप सुबह चार बजे उठते हैं तो उसके बाद आप क्या कर सकते हैं, देखिए सुबह आप चार बजे उठे, अब चार बजे से लेकर के और साढ़े चार बजे तक क्या कीजिए, साढ़े चार बजे तक, चार बजे से लेकर और साढ़े चार बजे तक आप फ्रेश हो जाइए, ठीक है, बाथरूम उथरूम फ्रेश हो जाइए। उसके बाद से साढ़े चार बजे से लेकर पाँच बजे तक आपको क्या करना है, आपको नहाना है, ठीक है। नहाने वहाने के बाद उसके बाद आपको सुबह ही नहा लेना है, ठीक है, क्योंकि अगर सुबह नहा लेंगे तो आपको नींद नहीं आएगा पढ़ाई करते समय। तो आपको चार बजे से साढ़े चार बजे तक फ्रेश हो जाना है। उसके बाद ब्रश व्रश जो भी है कर लेना है। उसके बाद से साढ़े चार बजे से पाँच बजे तक आपको नहा लेना है और हल्का सा अगर फल है तो फल ले लीजिए या नाश्ता कर लीजिए, हल्का सा जो भी फ्रूट होता है, ड्राई फ्रूट जो भी होते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है दोस्तों, पाँच बजे से, अब आपको पाँच बजे से लेकर ध्यान दीजिएगा, अब आपको पाँच बजे से लेकर और छः बजे तक आपको हिंदी याद करना है। हिंदी जो भी है सब्जेक्ट, आपका जो भी सब्जेक्ट है दोस्तों, यहाँ पे मैं हिंदी लिखा हूँ आपको समझाने के लिए। अगर आपका जो सब्जेक्ट कमज़ोर है और आपका दिमाग अगर सुबह के अंदर तेज़ चलता है, अगर आपका दिमाग ज़्यादा काम करता है, तो आप सुबह पाँच बजे से लेकर सात बजे तक गणित लगा लीजिए। लेकिन मैं यहाँ पे समझाने के लिए आपको लिखा हूँ कि पाँच बजे से छः बजे तक आप हिंदी पढ़ लीजिए और फिर उसके बाद थोड़ा सा पाँच मिनट आराम कर लीजिए। फिर उसके बाद साढ़े छः, सॉरी, छः बजे से लेकर सात बजे तक अंग्रेजी पढ़ लीजिए। फिर उसके बाद पाँच मिनट आराम करने के बाद सात बजे से लेकर आठ बजे तक संस्कृत पढ़ सकते हैं। तो इन तीन विषयों को अगर आप चाहें तो सुबह में कवर कर सकते हैं, क्योंकि याद करने वाले विषय होते हैं। लेकिन अगर आपको दूसरे विषय पढ़ने हैं, अगर आपका दिमाग सुबह में ज़्यादा अच्छा काम करता है और आपका मैथ कमज़ोर है, तो आप क्या कर सकते हैं कि इनके जगह पर आप दो घंटा मैथ कर सकते हैं और उसके बाद जो होता है आपका सामाजिक विज्ञान कर सकते हैं एक घंटा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप बात कर लेते हैं, अगर आपको इतना हो गया, उसके बाद दोस्तों आठ बजे के बाद अगर आप स्कूल जाते हैं या कोचिंग जाते हैं तो आठ बजे के बाद अगर आपको जाना है तो आठ बजे के बाद आप क्या कर सकते हैं, तैयार होकर स्कूल या कोचिंग जा सकते हैं। उसके बाद दिन भर आप क्या करें क्या नहीं किए, इससे मेरे को मतलब नहीं है। दिन भर आप कुछ भी कीजिए, स्कूल जाइए, कोचिंग जाइए। उसके बाद शाम को अगर आप चार बजे से भी पढ़ने बैठते हैं दोस्तों, अगर आप शाम को चार बजे से भी पढ़ने बैठते हैं तो शाम को चार बजे से लेकर छः बजे तक आप क्या कर सकते हैं, गणित कर सकते हैं। अगर आपको गणित शाम को नहीं करना है, दूसरा विषय करना है तो आप दूसरा विषय कर सकते हैं। मैं आपको समझाने के लिए समय बताया हूँ। तो शाम को चार बजे से छः बजे तक गणित कर सकते हैं और छः से सात बजे तक सामाजिक विज्ञान या आठ बजे तक क्या कर सकते हैं, दूसरा विषय कर सकते हैं या विज्ञान कर सकते हैं। लेकिन अगर आप चाहें तो इसमें अपने हिसाब से देखिए, यहाँ पे मैं जो भी समय टाइम टेबल आपको बताया हूँ, इसमें आप अपने हिसाब से अपने दिमाग के अनुसार, लेकिन ये एक बात याद रखिएगा, अगर आप सुबह चार बजे उठेंगे तो ही पॉसिबल है कि आपके ज़्यादा नंबर आएंगे, क्योंकि सुबह चार बजे उठने के बहुत सारे फायदे हैं। सुबह चार बजे अगर आप उठेंगे तो आपके दिमाग अच्छा काम करता है, माइंड फ्रेश रहता है और सुबह का मौसम भी शांत रहता है, उसमें डिस्टर्ब करने वाले ज़्यादा नहीं होते, डिस्ट्रैक्शन ज़्यादा नहीं होता है।
तो डिस्टर्ब ज़्यादा नहीं होंगे तो आपका दिमाग काम करेगा और आपको अच्छे तरीके से हर एक विषय समझ में आएगा, हर क्वेश्चन समझ में आएगा। तो इसीलिए आपको सुबह चार बजे उठना ज़रूरी है। अब यहाँ पे बात कर लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे मैं जो भी टाइम टेबल बताया हूँ आपको, इसमें आप अपने हिसाब से बदलाव कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन आपको सुबह चार बजे उठना ही उठना है, इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। इसमें आप अपने हिसाब से थोड़ा बहुत बदलाव कर सकते हैं, लेकिन जो टाइमिंग दिया हूँ मैं, ये जो टाइमिंग बताया मैं आपको, देखिए यहाँ पे जो मैं आपको टाइमिंग बताया हूँ कि हिंदी के ऊपर आपको एक घंटा समय देना है, अंग्रेजी के अंदर एक घंटा समय देना है और संस्कृत के ऊपर एक घंटा समय देना है। उसके बाद से दोस्तों गणित के ऊपर दो घंटा समय देना है, विज्ञान के ऊपर दो घंटा समय देना है और सामाजिक विज्ञान के अंदर एक घंटा समय देना है। यानी एक दिन के अंदर टोटल आपको आठ घंटे का समय देना है। अब दोस्तों यहाँ पे सवाल ये आता है कि क्या आप आठ घंटे अगर पढ़ाई करेंगे तो सोएंगे कितना घंटा। दोस्तों देखिए, हर किसी के बॉडी का लेवल अलग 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 होता है। अगर कोई इंसान कुछ कुछ ऐसे इंसान होते हैं जो अगर दो घंटा सोएंगे, सॉरी चार घंटा सोएंगे, छः घंटा सोएंगे तो उनकी नींद पूरा हो जाती है। कुछ लोग बारह घंटा सोने के बाद भी नींद पूरा नहीं होती है। तो यहाँ पे मैं अगर बताऊँ, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं, ठीक है, एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। अगर आप आठ घंटे पढ़ाई करते हैं, ठीक है, आठ घंटे पढ़ाई करते हैं और फिर अगर आप आठ घंटा सोते हैं, ठीक है, आठ घंटा भी सोते हैं, तो फिर आपके पास बचता है आठ घंटा, आठ दूनी सोलह, फिर भी आपके पास आठ घंटा बचता है। आप चाहें तो उस आठ घंटे में अच्छे तरीके से आप जो है कि अन्य कार्य भी कर सकते हैं, ठीक है, स्कूल कोचिंग कुछ भी कर सकते हैं आठ घंटे के अंदर। तो ये टाइम टेबल अगर आप फॉलो करेंगे तो आपकी हेल्थ भी अच्छा रहेगी। दोस्तों देखिए, अगर आप सोचेंगे कि एक महीने के अंदर मैं पूरा कवर कर लूँ, रोज़ अगर मैं तीन बजे उठ के पढ़ूँ, तो इस तरीके से क्या होगा, आपका हेल्थ ख़राब हो जाएगा। आपको ज़बरदस्ती नहीं करना है, आपको नींद भरपूर लेना है। जब तक आप भरपूर नींद नहीं लेंगे आपका माइंड अच्छे से काम नहीं करेगा। दोस्तों बहुत सारे चैनल्स के ऊपर गलत अफवाह फैलाया जा रहा है कि आप अगर आप तीन बजे उठेंगे, दो बजे उठेंगे और ज़्यादा समय देंगे, छः घंटा सोएंगे तो आपका हेल्थ अच्छा रहेगा। दोस्तों ये बिल्कुल गलत बात है। जब तक आप भरपूर नींद नहीं लेंगे तब तक आपकी बॉडी, चाहे आप दस घंटे में नींद पूरा हो, आप दस घंटे की नींद लीजिए, लेकिन पढ़ाई पे पूरा फोकस कीजिए। आठ घंटा आपको देना ही देना है चौबीस घंटे के अंदर, इस बात को याद रखिए, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे ये हो गया क्लियर। अब एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ दोस्तों, देखिए दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों आपके पास एक साल का समय होता है, ध्यान से समझिएगा। आपके पास अगर आप 2022 के अंदर एडमिशन करा चुके हैं, 2023 के अंदर अगर आपको परीक्षा देना है तो आपके पास भरपूर एक साल का समय होता है परीक्षा की तैयारी करने के लिए। आपको क्या करना है दोस्तों, आपको नौ महीने का टारगेट लेके चलना है, ठीक है। आपको नौ महीने का टारगेट लेके चलना है। क्यों? क्योंकि अगर आप नौ महीने का टारगेट लेके चलते हैं और मान लीजिए नौ महीने का टारगेट लेके चले सब कुछ कवर करने के लिए, हिंदी, अंग्रेजी, मैथ, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, अगर हर विषय को अगर आप कवर करने में नौ महीने का समय, नौ महीने का टारगेट लेके चलते हैं और अगर आपको कवर करने में दस महीने लगता है, ठीक है, मान लीजिए नौ महीने का टारगेट लेके चले और दस महीने में टोटल आप पढ़ के क्लियर कर दिए, उसके बाद से आपके पास दोस्तों दो महीने का समय बचेगा, परीक्षा से पहले दो महीने का समय बचेगा। और इस दो महीने के अंदर आपको क्या करना है, इस दो महीने के अंदर आपको परीक्षा के अंदर आपको जो भी 10 महीने के अंदर जो भी तैयारी की है, दो महीने के अंदर आपको अच्छे तरीके से रिवीजन कर लेना है, रिपीट कर लेना है, हर एक चीज़ को अच्छे से ध्यान से देख लेना है, समझ लेना है, याद कर लेना है और उसके बाद से दो महीने के अंदर ज़बरदस्त तैयारी कर लेना है। और उसके बाद अगर आप परीक्षा में इस तरीके से करके जाएंगे तो परीक्षा में आपसे कोई भी क्वेश्चन छूटेगा नहीं, आप हर एक क्वेश्चन का जवाब अच्छे से दे पाएंगे। तो आपको जो है नौ महीने का टारगेट, सॉरी दस, सॉरी नौ महीने का टारगेट लेके चलना है। और अगर नौ महीने में नहीं दस महीने में पूरा होता है फिर भी आपके पास दो महीने समय रहेगा परीक्षा से पहले। तो ये नौ महीने का टारगेट आपको लेके चलना है, इस बात को याद रखिएगा। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आप तैयारी करेंगे तो परीक्षा के अंदर दोस्तों आप भी टॉपर बन सकते हैं, आपके भी ज़्यादा नंबर आ सकते हैं। क्योंकि देखिए दोस्तों जो टॉपर होते हैं वो कोई अलग तरीके से रॉकेट साइंस की तरह मतलब दूसरा पढ़ाई नहीं करते, वो भी इसी तरीके से पढ़ाई करते हैं, ठीक है। बस फ़र्क ये होता है कि वो डिसिप्लिन में रहते हैं, मेहनत करते हैं और हर विषय पे समान तरीके से समय देता है। ऐसा नहीं है कि दोस्तों ज़्यादातर स्टूडेंट के जिनके कम नंबर आते हैं उनके रीज़न एक और होता है। रीज़न ये होता है कि कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं कि अगर उनका मैथ कमज़ोर है तो क्या करेंगे कि मैथ के ऊपर पाँच घंटे का समय देंगे और हिंदी को नज़रअंदाज कर देंगे, अंग्रेजी को नज़रअंदाज कर देंगे। फिर अगर ये कमज़ोर है तो इस पर दो तीन घंटा समय देंगे। यानी कि वो केवल दो से तीन सब्जेक्ट के ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं और बाकी सब्जेक्ट को जो है नज़रअंदाज कर देते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको हर विषय के ऊपर समान फोकस करना है, हर विषय को हल्के, किसी भी विषय को हल्के में नहीं लेना है, सभी विषय को अच्छे तरीके से पढ़ना है, सभी विषय की सभी अच्छे तरीके से तैयारी करना है। और उसके बाद से दोस्तों जो मैं यहाँ पे टाइम टेबल बताया आपको, हिंदी के ऊपर एक घंटा रोज़ का देना है, अंग्रेजी के अंदर एक घंटा रोज़ देना है, संस्कृत के ऊपर एक घंटा रोज़ देना है और गणित के अंदर दोस्तों दो घंटा आपको रोज़ देना है, क्योंकि गणित के अंदर सवाल होते हैं, हल करना होता है। विज्ञान के अंदर दो घंटा समय देना और सामाजिक विज्ञान के ऊपर एक घंटे का समय देना, यानी टोटल आपको आठ घंटा पढ़ना ही पढ़ना है। इस तरीके से अगर आप पढ़ाई करेंगे तो आपके हाई स्कूल में मार्क सबसे ज़्यादा आएंगे और आप भी टॉपर बन सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही काफ़ी। अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और जितने भी हाई स्कूल के अंदर जितने भी स्टूडेंट हैं उनको ये शेयर कीजिए वीडियो, ताकि उनको भी ये टाइम टेबल पता चले और वो भी इस तरीके से पढ़ाई करें ताकि उनके भी ज़्यादा नंबर आए। Thank you.